मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप लोगों का ऑनलाइन क्लास में स्वागत है। अभी तक हम लोग Co-ordinate Geometry निर्देशांक ज्यामिति में एक्सरसाइज 7.2 तक बना चुके हैं। इसके बाद हम लोगों को पढ़ना है इसमें निर्देशांक ज्यामिति में ही एरिया ऑफ ट्रायंगल को पढ़ना है। तो आइए हम लोग देखते हैं एरिया ऑफ ट्रायंगल, एरिया हम लोग किस तरह से निकाल सकते हैं किसी भी त्रिभुज का। तो स्वाभाविक है कि इसमें त्रिभुज के जो शीर्ष होते हैं उसका निर्देशांक हमको दिया रहेगा और उसी के आधार पर हमको उसका क्षेत्रफल निकालना है। मान लीजिए तो पढ़ना हमको है क्या कि area of triangle, area of triangle, त्रिभुज का क्षेत्रफल हमको इसमें, त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल, चलिए एक त्रिभुज बनाते हैं हम लोग और इसमें ए, बी और सी, चूँकि यह कोऑर्डिनेट एक्सिस में ये ट्रायंगल हमारा दिया रहेगा तो ए का कुछ ना कुछ निर्देशांक होगा एक्स वन वाई वन और बी का एक्स टू वाई टू और सी का हमारा एक्स थ्री वाई थ्री, इस तरह से दिया रहेगा। अब इसका हमको क्षेत्रफल निकालना है, तो क्षेत्रफल निकालने के लिए देखिए फॉर्मूला, सूत्र देखिए, ये सूत्र क्या होता है कि area of, area of triangle A B C, ये शब्द जो हम लिखे हुए हैं इसको शॉर्ट में हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, area of triangle A B C, यानी कि त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल को शॉर्ट में हम किस तरह से लिखेंगे, area of triangle A B C, इस तरह से डिनोट करते हैं हम लोग। अब जो है इसका क्षेत्रफल बराबर, तब तो हम शॉर्ट में लिख सकते हैं area of A B C, तो यह जो होता है one by two mod X one into Y two minus Y three plus X two into Y three minus Y one plus X three into Y one minus Y two, ये आपका फॉर्मूला हो जाता है। यहाँ मॉड दे, यहाँ मॉड का हम लोग यूज करते हैं, इस पर ज़रा सा ध्यान देंगे आप लोग। मॉड में क्या होता है कि अगर इसका वैल्यू, इसके अंदर का वैल्यू प्लस आए या माइनस आए, वह वैल्यू अंततः हमारा प्लस में ही होता है।
इस फॉर्मूला को अब देखिए याद आप लोग कैसे रखेंगे कि बारी बारी से x1, x2 और x3 आपको ले लेना है। अगर वन लेते हैं तो वन के बाद टू आता है और फिर उसके बाद थ्री आता है, तो इसमें y के लिए टू और y के लिए थ्री, इस तरह से माइनस कर देंगे। फिर उसके बाद टू लेते हैं तो टू के बाद थ्री और थ्री के बाद शुरू होता है वन। अगर इस तरह से हम एक इस तरह से अगर हम एक सर्किल ड्रॉ कर दें और इस सर्किल में वन टू और यह थ्री लिखें, तो इसमें देख रहे हैं वन लेने के बाद अगर वन को हम लेते हैं तो टू और थ्री आता है। टू को अगर यहाँ x के साथ जोड़ते हैं इंडेक्स, तो यह हमारा थ्री थ्री और वन बच जाता है, तो y three minus y one. अगर थ्री लेते हैं, एक्स थ्री यहाँ पे लेते हैं, तो थ्री के बाद इस एंटी क्लॉकवाइज में चलिए तो यहाँ वन आता है तो यहाँ वाई वन लिखेंगे, और फिर यहाँ उसके बाद टू आता है तो यहाँ पर हम टू लिखेंगे। तो इसका फॉर्मूला ही याद रखें, इसका प्रूफ बहुत ज़रूरी नहीं है। और यदि आप चाहते हैं कि इसका प्रूफ भी हम जानें तो प्रूफ इसका बहुत ही आसान है। इसमें हमें ट्रेपेजियम मिलता है, जैसे कि अगर हम प्रूफ के तरफ बढ़ें तो यहाँ से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, A L L M N. तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसको समझने की कोशिश करेंगे किस तरह से प्रूफ करना है। ये देखिए आपका बी एल एम ए एक ट्रेपेजियम है, समांतर चतुर्भुज है। तो ये समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आप निकाल सकते हैं, इसके एक बटा दो गुना समांतर भुजाओं का योग गुना उसकी ऊंचाई, तो ये ऊंचाई एल एम हो जाएगा, जो कि हमारा निकल जाता है x one minus x two निकाल सकते हैं। उसके बाद इसका भी समांतर चतुर्भुज की लंबाई या समांतर भुजाओं का योग, ये सारे भुजाओं का योग आप लोग भुजाओं की लंबाई निकाल सकते हैं। और उसके बाद अंत में हम लोग क्या करेंगे कि इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने में पूरे का क्षेत्रफल निकाल देंगे, यानी कि इस समांतर चतुर्भुज का, इस समांतर चतुर्भुज का, उसमें यह नीचे वाले समांतर चतुर्भुज को माइनस कर देंगे। अगर आपको प्रूफ में दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, तो इसका स्पेशल प्रूफ पर हम वीडियो बना के आपको भेज देंगे। फ़िलहाल सभी बच्चों के लिए यह उपयुक्त नहीं होगा, तो इसलिए हम चाह रहे हैं कि आप इस फार्मूला को याद रखें और इस फार्मूला की सहायता से आगे बढ़ें।
इसके बाद इसमें ट्रायंगल को, ट्रायंगल का एरिया जब आप सूत्र से निकाल लेते हैं तो आप देखिए एक चीज़ को कि ट्रायंगल बनने के लिए हमको कितने बिंदु चाहिए, तीन बिंदु चाहिए। तो यहाँ पर एक केस के कंडीशन हम लेते हैं कि अगर यह तीन बिंदु आपका इस तरह से होगा, एक बिंदु इस तरह से, तीन बिंदु ये बी और सी, यह तीन बिंदु इस तरह से होगा, एक लाइन में नहीं होगा, तभी यह हमारा त्रिभुज बनेगा। अगर ए बी सी, ए भी यहाँ ले ले, इसके बाद बी यहाँ पे ले ले और सी यहाँ पे ले ले, इस तरह से हम लोग ले लेते हैं, तो यह तीनों एक ही लाइन में आने से यह त्रिभुज नहीं बन सकता है। ए बी को मिलाएंगे, बी सी को मिलाएंगे, फिर ए सी को मिलाएंगे, तो यहाँ पर त्रिभुज नहीं बनेगा। तो इस स्थिति में ये तीनों बिंदु को हम लोग संरेखीय बिंदु कहते हैं। ये तीनों बिंदु क्या हो जाता है, संरेखी हो जाता है। तो संरेखी जब बिंदु हो जाए तो इसका क्षेत्रफल जो होता है, ए बी सी का क्षेत्रफल जो होता है, यह जीरो के बराबर होता है। तो इस पॉइंट को नोट किया जाए कि यदि तीन बिंदु संरेखी हो, यानी कि एक ही लाइन पर हो तीनों बिंदु, तो इस बिंदुओं से बनने वाले त्रिभुज का अगर क्षेत्रफल आप निकालते हैं तो वह त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं एक्सरसाइज 7.3 के तरफ। 7.3 में सबसे पहला नंबर का क्वेश्चन है आपका कि उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष 2 3 माइनस वन जीरो और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को पॉज करके ज़रूर उतार लें। इसके बाद हम मिटा रहे हैं, आगे देखिए। पहला नंबर क्वेश्चन में है उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि त्रिभुज के शीर्ष आपका 2 3 माइनस वन जीरो और टू माइनस फोर दिया गया है। इसमें एक को मान लेते हैं ए, दूसरे को बी, तीसरे को सी। अब यह जो है त्रिभुज के शीर्ष हैं। इसमें ए जो है 2 3 ले लेते हैं, बी जो है माइनस वन जीरो ले लिए और सी है आपका टू माइनस फोर, इस तरह से ले लेते हैं। इसमें से किसी को हम एक्स वन वाई वन मान लिए, तो मान लेते हैं कि एक्स वन वाई वन जो है यह आपका है 2 3 है और एक्स टू वाई टू जो है यह आपका माइनस वन जीरो और एक्स थ्री वाई थ्री जो है यह आपका टू माइनस फोर है।
अब यहाँ पर आपको एक स्वतंत्रता दी जाती है कि आप एक्स वन वाई वन किसी को भी मान सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम एक्स वन वाई वन इसी को मान लिए, एक्स टू वाई टू इसी को मान लिए और एक्स थ्री वाई थ्री इसको मान लिए। तो किसी को भी माने, लेकिन जब फार्मूला लिखें तो उसमें सिस्टमेटिक ढंग से इसको बिठाना है। जैसे कि हम लोग जान रहे हैं कि area of triangle A B C के लिए फार्मूला क्या होता है, वन बाय टू इंटू। अब देखिए इसको लिखने का भी तरीका हम समझाते जा रहे हैं। इसको लिखने के लिए आप वन लेंगे तो क्या लिखेंगे, वन के बाद टू और फिर उसके बाद थ्री की बारी आती है, तो y two minus y three लिखेंगे। अब फिर प्लस एक्स वन हो गया है यहाँ पर, यहाँ पे लेंगे हम लोग एक्स टू, तो अब एक्स टू के बाद क्या आता है थ्री, तो वाई थ्री माइनस थ्री के बाद वाई वन, तो इस तरह से लिखते हैं हम लोग। फिर उसके बाद एक्स थ्री लेंगे, थ्री के जस्ट बाद वन और वन के बाद टू, तो यानी कि y one minus y two. जैसा कि हम पिछले बार बताएं कि यह एक सर्कल है आपका वन टू और थ्री, इसमें काउंट करना है। आप वन टू थ्री और फिर क्या काउंट करेंगे, वन काउंट करेंगे। तो इसी में आप इस फिगर के सहायता से इस के फॉर्मूला को लिख सकते हैं। अब यहाँ पर हम सारा वैल्यू को बिठाते हैं, one by two into x one का value two into zero minus minus four अब प्लस एक्स टू का value minus one, y three का वैल्यू आपका हो जाएगा minus four minus y one का value three plus x three का वैल्यू टू, वाई वन का वैल्यू हो गया थ्री माइनस वाई टू का वैल्यू जीरो। इस तरह से सारा वैल्यू को आप रख सकते हैं। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। और एक बात ध्यान रखेंगे, जहाँ पर यह देखिए माइनस है, इस फार्मूला में माइनस आता है और इसके साथ भी माइनस आ गया, तो ये दोनों मिलके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो अगले बार से इस तरह का कंडीशन में हम डायरेक्ट प्लस लिख दिया करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि हम अभी आपको यह बात बता दे रहे हैं। इसके बाद चलिए इसको सॉल्व करते हैं। माइनस माइनस मिलके प्लस हो गया, फोर टू जा एट हो गया आपका। अब plus minus three minus seven, minus seven into minus one तो प्लस सेवन हो जाता है, और थ्री टू जा सिक्स। इस तरह से ये वन बाई टू इंटू इसको आप ऐड करेंगे तो यह आपका आता है ट्वेंटी वन। तो यह ट्वेंटी वन बाई टू इसको क्या लिखेंगे, वर्ग इकाई लिखेंगे, वर्ग इकाई।
इसके बाद हम देखते हैं इसी में क्वेश्चन नंबर टू को। तो क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया गया है आपका, minus five minus one three minus five, उसके बाद फाइव टू। इसमें से आप किसी को एक्स वन वाई वन, जैसे एक्स वन वाई वन, फिर उसके बाद एक्स टू वाई टू, फिर इसके बाद एक्स थ्री वाई थ्री, इस तरह से मान सकते हैं। आपको मानने में इसमें स्वतंत्रता दी गई है। तो area of triangle A B C equal to, formula को अब हम नहीं लिखेंगे, अब इसमें हम डायरेक्ट वैल्यू बिठाते हैं। एक्स वन आता है तो minus five into minus five minus two, फिर प्लस ये आपका three into two plus one हो जाएगा। देखिए यहाँ पे माइनस वन है और यहाँ बीच में माइनस ही आता है तो माइनस माइनस मिल के यहाँ प्लस हो जाएगा। फिर उसके बाद हम प्लस फाइव लिखेंगे और यह आपका हो जाएगा माइनस वन प्लस फाइव हो जाएगा। इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो यह आपका आता है वन बाय टू, ये हो जाएगा minus seven into minus five, तो यह थर्टी फाइव हो गया। उसके बाद two into three into three, तो यह आपका नाइन हो जाएगा और नेक्स्ट टर्म ट्वेंटी आ जाता है। तो वन बाय टू इंटू इसको ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा सिक्सटी फोर। तो सिक्सटी फोर को टू से डिवाइड कर देते हैं तो यह हमको मिलता है बत्तीस बार में कट जाएगा, तो यह बत्तीस वर्ग इकाई, क्या लिखेंगे, बत्तीस वर्ग इकाई इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम लोग त्रिभुज के सूत्र से त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें और अपनी कॉपी में लिख लें। मैं इसे मिटाने जा रहा हूं। आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो जैसा कि टू आप लोग अपने बुक में ज़रूर पढ़िए एक बार, क्योंकि पढ़ने का सही तरीका है कि क्वेश्चन को ज़रूर आप लोग देखें, समझने की पहले कोशिश करें अपने से, तब उसके बाद जब बोर्ड पे बनाया जाता है तो अब उसको देखेंगे तो आपको वह ज़्यादा समझ में आएगा। क्वेश्चन नंबर टू में कह रहा है कि निम्नलिखित में से प्रत्येक में के का मान ज्ञात कीजिए ताकि तीनों बिंदु संरेखी हैं। तो संरेखी की बात आ गई, अभी जस्ट हम लोग सब चर्चा किए थे। तो संरेखी बिंदु कब होगा? जब उसका क्षेत्रफल जीरो होगा। संरेखी का मतलब तो समझ ही रहे होंगे कि ए बी सी जो है, तीन बिंदु मान लीजिए है आपका ए बी सी, यह तीनों बिंदु जब एक ही लाइन पर आ जाए तो यह जो है आपका संरेखी हो जाता है।
तो देखिए तीन बिंदु एक लाइन पे हैं और उससे मिलकर बनने वाला कोई भी ट्रायंगल किस तरह का होगा, ट्रायंगल बनेगा ही नहीं। ये लाइन को अगर इस तरह से हम देख रहे हैं तो यहाँ ट्रायंगल नहीं बन पा रहा है। तो इस क्वेश्चन नंबर टू में क्या कह रहा है कि आपका सेवन माइनस टू, फाइव के और थ्री के ये पॉइंट्स दिया गया है। मान लीजिए ए का जो है सेवन माइनस टू है और बी पॉइंट का निर्देशांक फाइव वन है और सी का निर्देशांक जो है थ्री के है। तो तीनों संरेखी हैं तो तीनों का क्षेत्रफल क्या होगा? तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि हम जानते हैं कि जानते हैं कि यदि तीन बिंदु संरेखी हो, बिंदु संरेखी हो तो उन बिंदुओं से बिंदुओं से बनने वाली त्रिभुज त्रिभुज का क्षेत्रफल शून्य यानी कि बराबर जीरो होता है होता है। तो इसका दोनों प्रॉब्लम में यही चीज़ आप पहले लिख लेंगे, तब उसके बाद सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दिया गया है ए आपका मान लेते हैं दिया गया है थ्री के, सॉरी ए का वैल्यू जो है सेवन माइनस टू है, बी का वैल्यू फाइव वन है और सी का वैल्यू थ्री के इस तरह से दिया गया है। तो इसमें हम किसी को x one y one, x two y two और एक्स थ्री वाई थ्री इस तरह से मान लेंगे। तो चलिए हम लोग मान लेते हैं और इसको लिखते हैं, इसका क्षेत्रफल निकालते हैं। Area of triangle A B C बराबर हाफ इंटू ये आपका लेते हैं सेवन और फिर वन माइनस के प्लस फिर फाइव लेंगे हम तो फिर आ जाएगा के की बारी और माइनस माइनस प्लस टू हो जाएगा। फिर उसके बाद आती आता है थ्री की बारी और थ्री के बाद हम को लिखेंगे minus two minus one, minus two minus one और यह जो वैल्यू हो जाएगा आपका जीरो के बराबर हो जाएगा।
इसमें क्या है कि वन बाई टू है इक्वल टू ये जीरो, ये सारा टर्म इक्वल टू जीरो है। तो टू अगर राइट साइड हम भेजते हैं तो टू जीरो से मल्टीप्लाई होकर जीरो हो जाता है। तो इसको हम लिख सकते हैं seven minus seven k plus five k plus ten और माइनस थ्री इंटू थ्री, तो minus nine equal to zero. इसको सॉल्व करते हैं तो यह माइनस टू आता है, तो सेवन प्लस टेन सेवनटीन और सेवनटीन माइनस नाइन, तो यह बच गया आपका एट इक्वल टू जीरो। इस तरह से के का जो वैल्यू हो गया minus eight by minus two जो कि फोर आ जाएगा। इस तरह से हम निकाल सकते हैं के का वैल्यू आपका फोर मिल जाता है। इसके बाद हम लोग इसी में दूसरा नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। दूसरा नंबर में देखिए आपको दिया गया है एट वन, उसके बाद के माइनस फोर और तीसरा आपका दिया गया है टू माइनस फाइव। तो इसका area of triangle A B C, इसको डायरेक्ट, हाँ इसको आप बनाने में ये लाइन को जरूर जोड़ दें, क्योंकि आपको एक प्रॉब्लम बनाने के लिए एग्जामिनेशन में दिया जाएगा, तो यहाँ पर इस लाइन को आप जरूर जोड़ देंगे। तो area of triangle equal to one by two mod क्या लिख सकते हैं, eight into minus four minus plus five हो जाएगा, plus k into minus five minus one और फिर उसके बाद प्लस टू इंटू इसको आप लिख सकते हैं one plus four equal to zero, इस तरह से आप लिख सकते हैं। अब इसमें क्या है कि वन बाई टू जो है राइट साइड जाएगा तो उस जीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा। यहाँ पे आपका हुआ वन, वन इंटू एट तो बचता है एट। अब फिर उसके बाद देखिए माइनस फाइव माइनस वन तो माइनस सिक्स इंटू के तो माइनस सिक्स के, और फिर उसके बाद फाइव इंटू टू ये आपका टेन हुआ इक्वल टू जीरो, तो इस तरह से minus six k equal to minus eighteen, k equal to minus eighteen by minus six, तो यह माइनस माइनस कट गया, सिक्स थ्री जा एटीन, तो इस तरह से के का वैल्यू हम थ्री प्राप्त करते हैं। यह क्वेश्चन नंबर टू हो जाता है। इस तरह का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर ठीक से बना लें, ठीक से समझ लें, और इसे लिखने के लिए आप इसका स्क्रीनशॉट लेके लिख सकते हैं, इसको ज़रूर लिख लेंगे आप लोग। इसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखेंगे अब हम लोग।
क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या कहा गया है कि शीर्ष zero minus one, two one और जीरो थ्री वाले त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदुओं से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो इसमें एक त्रिभुज आपका दिया गया है, यह त्रिभुज इस तरह से है, देख सकते हैं आप ए बी सी। इसका निर्देशांक दिया गया है जीरो माइनस वन और टू वन और सी वैल्यू जो है जीरो थ्री दिया गया है। इसका मध्य बिंदु बी सी का मध्य बिंदु, ए सी का मध्य बिंदु, तो हम इसको कुछ मान लेते हैं, चलिए मान लेते हैं पी क्यू आर। तो पी जो है मध्य बिंदु ए बी का है, क्यू मध्य बिंदु बी सी का है और आर मध्य बिंदु ए सी का है। तो सेक्शन फार्मूला में आप लोग सीखे हुए हैं कि मध्य बिंदु हम लोग किस तरह से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी इसकी जानकारी दी गई है, मान लेते हैं इसको कि लेट ए जो है एक्स वन वाई वन किसको माने हम, मान लेते हैं जीरो वन को, माइनस वन को, एक्स टू वाई टू जो है आपका बी हो गया, इसको हम मान लेते हैं कि टू वन है, और यह सी जो है आपका एक्स थ्री वाई थ्री है जो कि जीरो थ्री है। इसके बाद हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे कि पी क्यू आर क्रमशः क्रमशः ए बी बी सी तथा ए सी का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है। तो अब हम क्या करते हैं कि मध्य बिंदु का नियामक निकालते हैं। तो P का नियामक, P का निर्देशांक लिखिए, निर्देशांक। तो देखिए मध्य बिंदु का निर्देशांक निकालने के लिए हम क्या करते थे, दोनों को ऐड कर लेते थे, x plus x one, formula याद कीजिए, x one plus x two by two होता है और y one plus y two by two होता है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं कि zero plus two by two और उसके बाद यहाँ कॉमा हो जाएगा, minus one plus one by two. तो इस तरह से यह हमारा निकल जाता है P का निर्देशांक, P हमारा निकल जाता है, कितना निकल जाता है, यह वन और जीरो निकल जाता है। उसके बाद हम लोग निकालते हैं Q को। तो Q के लिए क्या करेंगे, Q के लिए टू प्लस जीरो करेंगे, बाई टू कर देंगे और one plus three by two कर देंगे, one plus three by two कर देंगे। तो ये आपका निकल जाएगा Q का वैल्यू वन और टू। इसको सॉल्व करके आप देख सकते हैं ये वन और टू आएगा। उसके बाद R का निर्देशांक हमको निकालना है, तो R का निर्देशांक में देखिए zero plus zero by two, zero plus zero by two, उसके बाद minus one plus three by two, minus one plus three by two, तो ये आपका निकल जाता है जीरो और वन निकल जाता है। इस तरह से सारे निर्देशांक को निकाल लिए। अब यहाँ पर देखिए अगर इस P का वैल्यू रखें तो P हमारा वन जीरो है, Q हमको हम देख पा रहे हैं कि ये वन टू है और R जो है हमारा जीरो वन है। तो इस तीनों पॉइंट्स को अगर मिला देते हैं तो यहाँ भी एक ट्रायंगल बनता है। तो कह रहा है कि बड़े वाले ट्रायंगल का और छोटे वाले ट्रायंगल का रेशियो क्या है। तो जब ट्रायंगल का रेशियो निकालना है तो दोनों का एरिया हमको निकालना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग एरिया निकालते हैं पी क्यू आर का। तो पी क्यू आर का एरिया वन बाई टू ये आपका हो जाएगा। आप इसमें वन लीजिए पहले, तो इसका एरिया हम लोग लिख सकते हैं one into two minus one अब plus one into one minus zero अब plus zero into zero minus two. आप इसको इस तरह से बिठाएंगे तो यही वैल्यू आएगा। अब इसका वन बाई टू इंटू ये आपका हो गया one plus one plus zero, इस तरह से one by two into two equal to one. तो ये आपका हो गया वन वर्ग इकाई। इस पी क्यू आर का क्षेत्रफल निकल गया। इसके बाद हम लोग निकालते हैं एरिया ए बी सी का। तो इसका एरिया निकालने के लिए जब इसके सारे पॉइंट्स को लेके इस तरह से बिठाएंगे तो ये आपका आ जाएगा one by two into zero into one minus three plus two into three plus one plus zero into minus one minus one, इस तरह से आता है। One by two into minus two zero हो जाएगा, या जीरो इंटू माइनस टू तो जीरो, अब प्लस टू इंटू फोर तो यह आपका एट हो जाएगा, अब plus zero into minus one minus one तो जीरो से इसको मल्टीप्लाई है तो यह जीरो ही हो जाएगा। तो one by two into eight equal to four वर्ग इकाई, ये वैल्यू आ जाता है। अब हमको निकालना है area of ratio पी क्यू आर का रेशियो निकालना है किसके साथ, ट्रेंगल ए बी सी के साथ। तो यह पी क्यू आर का क्षेत्रफल वन निकला हुआ है तो वन, इसका क्षेत्रफल फोर निकला हुआ है तो फोर, तो यह हो जाता है वन is to four. यही आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व कर सकते हैं और यह क्वेश्चन नंबर थ्री आप ज़रूर लिख लें। उम्मीद है कि आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे और वीडियो को पाउस या तो वीडियो को पाउस करके लिख रहे होंगे, लिख लेंगे। उसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। तो क्वेश्चन नंबर फोर जो है, क्वेश्चन नंबर फोर में कह रहा है कि उस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष इसी क्रम में दिए गए हैं, minus four, minus two, minus three, minus five, three, minus two और टू थ्री दिया गया है। तो इसमें एक चतुर्भुज बनाते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर में एक चतुर्भुज बनाते हैं। ये मान लीजिए इस तरह से एक चतुर्भुज है आपका और यहाँ पर हम माने हुए हैं ए, बी, सी और डी। ए का नियामक है आपका three minus two, three minus two, उसके बाद यहाँ से ले लेते हैं हम लोग, कहीं से भी ले सकते हैं। यह आपका minus four minus two, D का value minus three minus five और थ्री माइनस टू और यह टू थ्री। तो हाँ, इसको आप जब भी लिखेंगे चतुर्भुज के तो एक कंटिन्यू वे में लिखना है। ये जैसे सबसे पहले दिया हुआ है ये, तो उसके बाद ये, उसके बाद ये। अब इसको आप लिखें यहाँ, इसको यहाँ लिखें, आप इसको यहाँ नहीं लिख सकते हैं, इसके बाद डायरेक्ट यहाँ नहीं आ सकते हैं। आप इधर से लिखें क्लॉकवाइज में, एंटी क्लॉकवाइज में लिखें तो एंटी क्लॉकवाइज में ही सजाएं इसको, या क्लॉकवाइज में लिखें तो इसी तरह से लिखें। आप किसी भी पॉइंट का कहीं भी कोई नाम दे सकते हैं, इसमें जो है कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इस तरह से हम लोग क्या देख रहे हैं कि यदि हम अगर D को B से मिला दें, है ना, तो D को B से मिला दें तो यह चतुर्भुज जो है दो भाग में बढ़ जाता है, दो ट्रेंगल बन जाता है। और हम लोग जान रहे हैं कि ट्रेंगल का सूत्र हम लोग जान रहे हैं, ट्रेंगल का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र जान रहे हैं, सॉरी क्षेत्रफल निकालने का सूत्र जान रहे हैं। तो यहाँ पे दो ट्रेंगल बनता है, दोनों ट्रेंगल का क्षेत्रफल निकाल देंगे त्रिभुज के एरिया फार्मूला से, फिर उसको ऐड कर देंगे। तो उम्मीद है कि अभी तक आप लोगों को तो सूत्र का उपयोग करने के लिए पता चल ही गया होगा, फिर भी मैं इसको तेज़ी से बना देता हूँ आप लोगों के पास।
सही सलामत रहेगा। तो इसको जरूर लिख लें कि ए बी सी डी चतुर्भुज चतुर्भुज के एक विकर्ण को मिलाने पर, एक विकर्ण, तो कौन सा विकर्ण हो गया आपका, बी डी को मिलाने पर, मिलाने पर दो त्रिभुज बनते हैं, दो त्रिभुज बनते हैं। दो त्रिभुज कौन कौन सा बन गया आपका, एक बन गया त्रिभुज ए बी डी तथा त्रिभुज बी सी डी। देख सकते हैं A B D, A B D एक त्रिभुज बन गया ये, और B C D, B C D ये त्रिभुज बन गया। तो in triangle A B D में हम देखते हैं तो ए जो है आपका थ्री माइनस टू है, बी पॉइंट जो है टू थ्री है और सी जो है आपका माइनस थ्री माइनस फाइव है। अब इसका हम लोग क्षेत्रफल निकालते हैं तो area of triangle A B D निकालेंगे तो इसको वन बाई टू इंटू पहले थ्री को लेंगे, यहाँ पे आ जाएगा three plus five, three plus five, और फिर उसके बाद टू को लेते हैं तो माइनस फाइव प्लस टू आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद माइनस थ्री को लेते हैं तो यह आपका आ जाता है माइनस टू माइनस थ्री। इस तरह से ये वैल्यू आ जाता है आपका। अब इसको हम लोग सॉल्व कर देते हैं कि one by two into three into eight, आठ एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, उसके बाद यह minus five plus two minus three into two, तो यह आपका हो गया माइनस सिक्स। अब फिर उसके बाद यह plus three into minus five, यह जो वैल्यू होता है यह फिफ्टीन हो जाता है। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो यह आपका आ जाएगा one by two into six minus कर दीजिए, एटीन बचा, एटीन प्लस फिफ्टीन यह थर्टी थ्री आ गया। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि यह जो वैल्यू होता है आपका हाफ इंटू थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री बाय टू वर्ग इकाई इसको लिख लीजिए, इकाई लिख लेते हैं। इसके बाद हम लोग चलते हैं दूसरे त्रिभुज में। दूसरे त्रिभुज में in triangle B C D, तो बी का नियामक देखिए क्या है आपका, टू थ्री है, सी का नियामक देखिए क्या है, माइनस फोर माइनस टू है। डी का नियामक देखिए क्या है आपका, माइनस थ्री माइनस फाइव है। इसके बाद हम लोग फॉर्मूला लगाते हैं ट्रेंगल बी सी डी का एरिया, तो ये आपका हो जाता है one by two, two into minus two अब प्लस फाइव अब प्लस माइनस फोर, यह दूसरा टर्म लेंगे माइनस फोर, तो यह हो जाएगा माइनस फाइव माइनस थ्री हो जाएगा। अब फिर प्लस तीसरा टर्म माइनस थ्री लेते हैं और यह आपका हो जाता है, यहाँ पर लिख सकते हैं माइनस थ्री लिए तो थ्री माइनस टू, तो थ्री माइनस माइनस टू तो प्लस टू, इस तरह से यह वैल्यू आता है। अब इसको सॉल्व करते हैं तो यह वन बाय टू इंटू यह आपका हो गया थ्री टू जा सिक्स, अब प्लस यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन फोर जा ट्वेंटी, अब फिर उसके बाद माइनस अब fifteen, O eight minus four, eight into four हो जाता है थर्टी टू हो जाता है आपका, और यहाँ पर आपका माइनस फिफ्टीन आ गया, तो यह one by two into six plus thirty two तो thirty six minus fifteen, thirty eight minus fifteen, तो यह आपका हो गया thirty three by two, twenty three by two आता है। माइनस करके देख लीजिए, यह आपका ट्वेंटी थ्री बाय टू आ गया। तो अब हमको निकालना है area of triangle quadrilateral A B C D का। तो इसके लिए क्या करेंगे, दोनों एरिया को हम ऐड कर देंगे, तो thirty three by two plus twenty three by two कर देंगे, टू इसका एलसीएम, तो यह आपका हो गया फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स टू जा टू और एट, तो यह आपका ट्वेंटी एट वर्ग इकाई। इस तरह से अट्ठाईस वर्ग इकाई इसका आंसर आपका प्राप्त होता है। इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को भी आप लोग लिख लेंगे वीडियो को पॉज करके। इसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में, जो कि लास्ट ही क्वेश्चन है आपका। तो लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसको मिटा लेते हैं हम लोग।
लास्ट क्वेश्चन जो है आपका, देखिए आप कहा गया है कि कक्षा नाइन में आपने पढ़ा है, तो कहाँ पढ़ा है? अध्याय नौ में उदाहरण तीन कि किसी त्रिभुज की एक माध्यिका उसे बराबर क्षेत्रफल वाले दो त्रिभुज में विभाजित करती है, तो उस त्रिभुज ए बी सी के लिए इस परिणाम का सत्यापन कीजिए। इसका हमको सत्यापन करके दिखाना है कि जिससे कि शीर्ष ए बी और सी दिया गया है, ए फोर सिक्स दिया गया है, बी थ्री माइनस टू दिया गया है, सी आपका फाइव टू दिया गया है। तो चलिए हम लोग इस त्रिभुज को, एक त्रिभुज को बनाते हैं। तो यह क्वेश्चन नंबर फाइव में एक त्रिभुज है आपका, इसके पॉइंट्स आपको दिए गए हैं। ए जो है मान लेते हैं फोर माइनस सिक्स है, बी आपका दिया गया है थ्री माइनस टू दिया गया है, सी आपका दिया गया है फाइव और टू दिया गया है। तो माध्यक, कोई एक माध्यक हम लोग खींचें तो माध्यक का परिभाषा आप लोग को याद होगा कि किसी भी साइड के मध्य बिंदु से उसके सम्मुख शीर्ष को मिलाने वाली रेखाखंड जो होती है वह माध्यक होता है। तो किसी भी भुजा के मध्य बिंदु को उसके सम्मुख को शीर्ष से मिलाने पर जो प्राप्त होता है रेखाखंड, उसको हम लोग माध्यक कहते हैं। तो यह माध्यक जो है कहाँ पे है? बीसी के ठीक बीच में है। तो बीसी के बीच में मान लेते हैं डी पॉइंट है। तो सबसे पहले हम डी का नियामक निकालेंगे, डी का निर्देशांक निकालेंगे। निर्देशांक डी का क्या हो जाएगा? तो यह मध्य बिंदु है, दोनों को जोड़कर यानी कि three plus five by two कर दीजिए और minus two plus two by two कर दीजिए। तो इस तरह से three plus five eight by two और यह जीरो आ जाएगा, यानी कि यह आपका आ जाएगा फोर और जीरो। तो इसका नियामक हो गया फोर और जीरो। अब देखिए यहाँ पे दो गो त्रिभुज बन रहा है, ए बी डी और ए सी डी। इस दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होगा, ये चीज हमको यहाँ पर दिखाना है। तो इसको दिखाने के लिए हम बारी-बारी से लेते हैं त्रिभुज। तो इन ट्रायंगल ए बी डी में ए आपका हो गया फोर माइनस सिक्स, बी हो गया आपका थ्री माइनस टू और यहाँ पर सी आपका हो गया फोर जीरो। तो इसके आधार पर हम इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। Area of triangle A B D equal to one by two into, इसको देखिए हम लिख रहे हैं, आप समझ, समझने की कोशिश कीजिएगा, plus three into zero minus प्लस सिक्स हो जाएगा, plus four into six minus minus six plus two हो जाएगा। इस तरह से one by two into four two जा एट माइनस एट, थ्री सिक्स जा एटीन और यहाँ पर माइनस सिक्सटीन। तो यह सिक्सटीन प्लस एटीन, यह माइनस एटीन, तो यह आपका आ जाएगा माइनस सिक्स। तो one by two into minus six. अब यहाँ पर देखिए हमको मॉड का ज़रूरत काम में, मॉड का उपयोग पता का उपयोग क्या है ये समझ में आ, आ रहा होगा। यहाँ पर देखिए यह माइनस सिक्स आता है, तो जैसे ये मॉड से बाहर होगा तो यहाँ पर यह सिक्स रह जाएगा सिर्फ आपका, माइनस को हम नेग्लेक्ट कर देंगे। इस तरह से यह कितना निकल गया, तीन वर्ग इकाई इसका क्षेत्रफल निकल जाता है। अब इसके बाद हम लोग क्षेत्र एरिया निकालते हैं इस त्रिभुज का। तो area of triangle A C D का निकालने के लिए हम लिख रहे हैं वन बाई टू आ जाएगा यह आपका। ये उसके बाद हम इसको लिख सकते हैं four into four into two minus zero, अब फिर plus five into five into zero minus plus six, तो जीरो प्लस सिक्स, अब फिर उसके बाद यह फाइव भी आ गया, फोर भी आ गया, फिर फोर इंटू फोर इंटू लिख सकते हैं minus six minus two, minus six minus two. अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो one by two into four two जा एट प्लस थर्टी आप माइनस थर्टी टू। इस तरह से देखते हैं one by two into six आता है, तो यह भी जो है तीन वर्ग इकाई हो गया है ना। तो इस तरह से हम देखते हैं कि area of triangle A B D equal to area of triangle A C D, A C D, और अंत में लिख देंगे हम लोग प्रमाणित। तो इस तरह से हम लोग बना सकते हैं। तो उम्मीद है कि आप लोग इसको समझ गए होंगे। फिर भी अगर समझ में नहीं आ रहा हो, कहीं दिक्कत हो रहा हो, तो अपने बुक को बार-बार पढ़ें और शुरू के वीडियो को बार-बार देखें। उसके बावजूद भी आपको नहीं समझ में आ रहा है तो हमसे आप संपर्क करें व्हाट्सएप के द्वारा या मेरे मोबाइल नंबर के द्वारा संपर्क करें। मैं कोशिश करूंगा कि आपकी समस्या को हल कर दूं। धन्यवाद।